Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Super thirty classes में आप सभी का स्वागत है। आज की क्लास में हम कक्षा दस का जो सामाजिक विज्ञान वाला जो पार्ट है, सामाजिक विज्ञान की जो बुक है, उसका एक पोर्शन है आपके Economics, अर्थशास्त्र वाला। उस Economics वाले पोर्शन में सबसे फर्स्ट चैप्टर आपका होगा आर्थिक अवधारणा और नियोजन, Economic concept and planning. आज हम Economics concept and planning के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले अगर इस टॉपिक को स्टार्ट करें, इस चैप्टर को स्टार्ट करें, इससे पहले आपको इस चीज़ की जानकारी होनी चाहिए, आपको इस चीज़ के बारे में पता होना चाहिए कि एक्चुअली Economics होती क्या है, अर्थशास्त्र कहते किसको है। तो अर्थशास्त्र के लिए बेसिक जानकारी होना आपके पास ज़रूरी है। तो इस बात को समझने के लिए हम एक बिल्कुल ही बेसिक जो डेली लाइफ से जुड़ा हुआ एक एग्जाम्पल लेते हैं कि अगर आपको बहुत सारा पैसा दे दिया जाए या आपकी एक लॉटरी लग जाए या आपके पेरेंट्स आपको बहुत सारा पैसा दे, तब आपसे पूछा जाए कि आप इन पैसों का क्या यूज़ करेंगे, इन पैसों से आप क्या-क्या करना चाहते हैं, आपकी क्या-क्या इच्छाएं हैं और आप कौन-कौन सी इच्छाओं को पूरा करना चाहते हैं, है ना। तो इस तरह का अगर क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो बेसिक क्वेश्चन है और आपकी जो लिस्ट होगी वो बहुत बड़ी होगी। आप कोई बच्चा कहेगा सर मैं मोबाइल ले लूँ, कोई कहेगा मैं एक बाइक ले लूँ, कोई कहेगा कि सर मैं कुछ बुक्स ले लूँ, अपने लिए कुछ स्टेशनरी ले लूँ, और कुछ कहेंगे कि नहीं सर मैं इन पैसों से पैसों से अपनी फ़ीस भर दूँगा। कुछ बच्चे कहेंगे नहीं सर मैं अपने लिए कुछ नए क्लॉथ्स ले लूँ, कपड़े ले लूँ। तो इस तरह से हमने जो है हमारी जो लिस्ट है, हमारी जो इच्छाएं हैं, ये लिस्ट बढ़ती जाएगी, हमारी जो इच्छाएं हैं ये बढ़ती जाएगी। कभी कहेंगे नहीं सर ये भी ले लूँ, ये भी ले लूँ, वो भी ले लूँ, सारी चीज़ें मैं लेना चाहता हूँ। कोई कहेगा नहीं सर मैं तो फॉरेन ट्रिप पे जाना चाहता हूँ, मैं कोई बाहर घूमने जा, जाना चाहता हूँ। ऐसे जो इच्छाएँ हैं हमारी वो बढ़ती जाएगी। तो हमने देखा कि हम पैसों से क्या-क्या करना चाहते हैं। जैसे कोई बच्चा कहेगा हम बुक्स खरीदना चाहते हैं, कोई बच्चा कहेगा नहीं सर मैं एक एंड्रॉयड फ़ोन लेना चाहता हूँ या फिर मैं एक आईफोन लेना चाहता हूँ, एप्पल आईफोन लेना चाहता हूँ। कुछ बच्चे कहेंगे नहीं सर मैं एक बाइक लेना चाहता हूँ। कुछ बच्चे बोलेंगे सर हम नहीं, हम तो क-, हम जो है नए कपड़े आए हुए मार्केट में वो कपड़े खरीदना चाहते हैं। ऐसे कुछ बच्चों ने बोला नहीं सर हम तो फॉरेन ट्रिप पे जाना चाहते हैं, कोई गोवा घूमने जाना चाहता है। ऐसी बहुत सारी इच्छाएं हो सकती हैं। और ये जो लिस्ट बनेगी आपकी, जो आपने जो बताई, आपकी विश जो बताई, आपने आपने जो आवश्यकताएं बताई, वो बहुत बड़ी हो सकती है। लिस्ट जो है कभी ख़त्म नहीं होती, क्योंकि एक इंसान जो है उस इंसान की यह आदत होती है। इंसान की क्या होती है, एक आदत होती है कि जब आपसे पूछा जाए कि आपके पास बहुत सारा पैसा हो तो आप क्या करेंगे, तो वो जो लिस्ट होगी बहुत बढ़ती जाएगी। और जब जिस प्रकार ये जो आपने आवश्यकताएं बताई, आपकी आपकी जो नीड्स बताई, जब एक आवश्यकता आपकी पूरी हो जाए, माना आपने माना आपके पेरेंट्स से बोला कि सर पा, पापा मुझे, या आपके मदर से किसी से बोला कि मुझे एंड्रॉयड फ़ोन चाहिए, और आपके पेरेंट्स ने क्या किया, आपको एक फ़ोन दिला दिया। क्लियर, आपके पेरेंट्स ने आपको एक फ़ोन दिला दिया और थोड़े दिन हो गए और थोड़े दिन बाद आप कहेंगे कि काश मेरे पास एक लैपटॉप होता या फिर एक मोबाइल ले लूँ। आपकी इच्छा होती, धीरे धीरे ऐसी जो इच्छाएं है, जैसे आपने लैपटॉप तो ले, ले, मोबाइल तो ले लिया, फिर आपकी इच्छा हुई नहीं मोबाइल लैपटॉप ले लूँ, लैपटॉप लिया और थोड़े दिन और हुए और फिर वापस आपकी इच्छा होगी कि नहीं यार एक मेरे पास एक बाइक होती तो ठीक रहता। तो ऐसे अगर इस बात को नोट करें तो आपकी जो इच्छाएं हैं वो कंटिन्यू बढ़ती जाती है और जैसे जैसे हमारी एक एक इच्छाएं पूरी होती है वापस कोई ना कोई नई इच्छा आपके पास आ जाती है। क्लियर? तो हमने बिल्कुल एक बेसिक चीज़ देखी, एक बेसिक एग्जांपल लिया। तो हमने एक बात यहाँ पर नोट की होगी आपने कि जो हमारी जो आवश्यकताएं हैं, जो मनुष्य है उनकी जो आवश्यकताएं होती है, जो उनकी जो इच्छाएं हैं वो कैसी होती है, हमेशा असीमित होती है, अनलिमिटेड होती है। हमारी जो आवश्यकता है वो कैसी होती है, असीमित, अर्थात उसकी कोई लिमिट ही नहीं है। एक आवश्यकता पूरी हुई नहीं और दूसरी आवश्यकता जागृत हो जाती है। जैसे मैंने अभी आपको बताया आपके पास मोबाइल आ गया तो आप सोचेंगे नहीं यार एक लैपटॉप ले लूँ, लैपटॉप ले लिया, थोड़े दिन बाद सोचेंगे नहीं एक बाइक ले लूँ। तो ऐसे जो है आपकी आवश्यकताएँ बढ़ती जाती है। तो बिल्कुल बेसिक बात है कि मनुष्य की जो आवश्यकता होती है वो कैसी होगी, असीमित होती है। क्लियर? अब इन जो आवश्यकताएं हैं, ये जो आपने आवश्यकताएं बताई, ये जो इच्छाएं बताई, इन इच्छाओं को और इन आवश्यकताओं को जो पूरा करने वाले जो संसाधन हैं, इनको जो पूरा करने वाले जो रिसोर्स हैं, जो संसाधन हैं, वो क्या होते हैं? पैसा होता है। क्या होता है? धन अथवा पैसा होता है। और पैसा कैसा है? हमेशा लिमिटेड फॉर्म में होता है। पैसा कैसा होता है? लिमिटेड। हमारी आवश्यकता और हमारी इच्छाएं तो हमने बता दी अनलिमिटेड है, लिस्ट बहुत बड़ी है, लेकिन हमारे पास पैसा कैसा है? लिमिटेड होता है। पैसा कैसा होता है? लिमिटेड। क्लियर? अब आगे देखें कि मनुष्य की आवश्यकताएं तो असीमित होती हैं एवं उनकी पूर्ति करने वाले जो संसाधन है अर्थात जो पैसा है वो कैसा है? सीमित है। क्लियर? ये तो अभी मैंने आपको बताया कि आवश्यकताएं हमारी असीमित और उनको पूरा करने वाले जो संसाधन हैं, जो रिसोर्सेज हैं वो कैसे हैं? लिमिटेड है, सीमित है। क्लियर? अतः इन असीमित आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए मनुष्य को कोई ना कोई क्रियाकलाप अर्थात कोई कार्य करना पड़ता। अब आपने जो लिस्ट बता दी बहुत सारी, मुझे ये भी चाहिए, ये भी चाहिए, तो हमारी जो आवश्यकताएं हैं उन आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए हमें कोई ना कोई तो कार्य करना पड़ता है, है ना? कि आप कोई ना कोई कार्य करेंगे, कोई ना कोई क्रियाकलाप करेंगे, कोई एक्टिविटी करेंगे, कोई वर्क वर्क करेंगे, तभी तो आपको पैसा मिलेगा, तभी आप धन कमा पाएंगे। तो हम क्या करते हैं, इन आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए हम क्या करेगा मनुष्य, कोई ना कोई क्रिया करेगा। और वो जो क्रियाएं हैं वो क्या कहलाती हैं? मानवीय क्रियाएं। क्या कहलाती हैं? मानवीय क्रियाएं। क्लियर? अभी जो मानविक क्रियाएं हैं, जो मानव जो क्रिया करता है, जो कार्य करता है, उन कार्यों को सामान्यतः दो भागों में बांटा जाता है। कितने भागों में? दो भागों में। पहला भाग देखें, आपके सामने एक चित्र दिया हुआ है, एक फोटो दिया हुआ है और एक मेड है, नौकरानी है, वो कार कोई काम कर रही है। ठीक, अब नौकरानी का काम क्या होता है? माना आई घर में, घर में पोछा लगाना, घर के कपड़े धोना, घर की साफ सफाई करना और खाना बनाना, यही काम होता है। अब जब उसका मंथ पूरा हो जाता है, नौकरानी जब काम कर रही है, किसी घर में वर्क कर रही है, और जैसे ही महीना पूरा हुआ वो क्या लेगी, उस काम के बदले एक सैलरी लेगी, उस काम के बदले एक सैलरी लेगी, एक तनख्वाह लेगी बड़ी सी। क्लियर? तो यहाँ हमने देखा इस लेडीज़ ने, इस नौकरानी ने, इस मेड ने एक वर्क किया, आपके घर में काम किया और काम के बदले क्या लिया, पैसा लिया, काम के बदले तनख्वाह ली, काम के बदले सैलरी ली। क्लियर? लेकिन जब यही मेड अपने घर जाती है और अपने घर में गई और सेम जो कार्य उसने आपके घर में किए थे, जो काम उसने आपके घर में किए, खाना बनाया, कपड़ा धोया, साफ सफाई की, जो सारे काम जो एज मेड वो कर रही थी, वही काम जब अपने घर जाती है तब भी करती है वो लेडी।
और जब वो काम करती है तो क्या उसको उस काम के बदले अपने घर से कोई पैसा मिलता है क्या? क्या उसको अपने घर में ये जो काम करती है उसके बदले कोई पैसा मिलता है क्या? नहीं ना। तो घर में काम तो एक ही है, जो काम आपने एज ए मेड किया, एक मेड, एक नौकरानी के रूप में किया, तब आपको उस काम के बदले पैसा मिला। लेकिन वही काम जब आपने घर में किया तो आपको उस काम के बदले कोई पैसा नहीं मिला। तो हमने देखा कि जो एक्टिविटी है दो टाइप की है। जो ये क्रियाएं हैं, जो मानव की जो कार्य है, ये क्रियाकलाप जो है वो दो प्रकार के होते हैं। एक में उसको काम के बदले पैसा मिल रहा है और एक काम ऐसा है जब वो कर रही है उसको काम के बदले कोई पैसा नहीं मिल रहा है। क्लियर? तो इस प्रकार जो मानवीय क्रियाएं हैं, जो मनुष्य की क्रियाएं होती है, जो कार्य होते हैं, उनको दो प्रकार भागों में बांटा जाता है। पहला भाग कहलाता है आर्थिक क्रियाएं। पहला भाग क्या कहलाता है? आर्थिक क्रिया। अब आपको इस चित्र से समझ में आ गया होगा, डायग्राम से समझ में आ गया होगा कि आर्थिक क्रिया होती क्या है। यानी वे सारे कार्य जिनको करने से उनके बदले उस व्यक्ति को क्या मिले, पैसा मिले, उनके बदले उस व्यक्ति को सैलरी मिले या उनके बदले उस व्यक्ति को इनकम मिले होवे, तो वो कार्य क्या कहलाएंगे? आर्थिक क्रिया कहलाएंगी। क्या कहलाएगी? आर्थिक क्रिया। वे सारे कार्य जिनको करने से व्यक्ति को उनके बदले आय प्राप्त होती है, आर्थिक क्रिया कहलाती है। वे सारे कार्य जिनको करने से व्यक्ति को उनके बदले क्या मिले, कोई सैलरी मिले, कोई आय प्राप्त हो, तो वो सारी क्या कहलाएगी? आर्थिक क्रिया कहलाएगी। क्लियर? इनके एग्जाम्पल में बात करते हैं, जैसे किसान है, किसान खेती करता है, वो अपनी फसल बेचेगा तो उसको क्या मिलेगा? पैसा मिलेगा। तो खेती करने के बदले उसको क्या मिला? पैसा मिला। खेती करने के बदले उसको क्या मिला? पैसा मिला। तो ये सारी क्रिया क्या हो गई? आर्थिक क्रिया हुई। इसी तरह एक टीचर है, वो पढ़ाते हैं। टीचर क्या करते हैं? पढ़ाते हैं। तो पढ़ाने के बदले उनको क्या मिलती है? एक तनख्वाह मिलती है, एक सैलरी मिलती है, तो वो भी क्या हो गई? आर्थिक क्रिया हुई। डॉक्टर है, वकील है, ये सभी अपना कार्य करते हैं, अपने काम जब करते हैं, कोई कार्य करते हैं, तब इनको उनके बदले क्या मिलता है? पैसा मिलता है। और ऐसे सारे कार्य जिनको करने के बदले उस व्यक्ति को जब पैसा मिले तो वो सारे कार्य क्या कहलाते हैं? आर्थिक क्रिया कहलाती है। क्या कहलाती है? आर्थिक क्रिया। क्लियर? तो इस प्रकार हमने देखा कि जो मनुष्य की जो क्रियाएं हैं, हमने सबसे पहले देखा कि मनुष्य की जो आवश्यकताएं हैं वो असीमित होती है, उनको पूरा करने वाले साधन क्या है? पैसा है। और पैसा कैसा होता है? सीमित होता है। पैसे को हम धन कह सकते हैं, तो धन जो है वो कैसा है? सीमित है। क्लियर? फिर हमने देखा इस धन को अर्जित करने के लिए, पैसे को कमाने के लिए मनुष्य को कोई ना कोई कार्य करना पड़ता है, कोई ना कोई क्रिया करनी पड़ती है। और ये जो कार्य है, ये क्रियाएं दो प्रकार की होती है। सबसे पहले हमने देखी आर्थिक क्रिया, जिसमें क्या होगा, काम को करने के बदले उसको क्या मिलेगा? पैसा मिलेगा। सेकंड जो है वो कहलाती है गैर आर्थिक क्रिया, नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी। फर्स्ट हमने देखी इकोनॉमिक एक्टिविटी, आर्थिक क्रिया। सेकंड है आपकी गैर आर्थिक क्रिया। अब जैसा कि आपने डायग्राम देखा था ऊपर, हमने देखा वो मेड जब आ, किसी के घर में काम कर रही थी, as a maid, as a नौकरानी जब वो काम कर रही थी, तब उसको काम के बदले पैसा मिला। लेकिन सेकंड डायग्राम में हमने देखा वही नौकरानी अपने घर में गई, खुद के घर में उसने काम किया, सारा काम जो उसने एज ए मेड कर रही थी, एज ए नौकरानी किसी और के घर में कर रही थी, और कि आपके उसके खुद के घर में वो काम किया, तो उसको काम के बदले जो उसने काम किया, जो वर्क किया, घर में खाना बनाया, साफ सफाई की, कपड़े धोए, जो भी काम किया, उसके बदले उसको कोई पैसा नहीं मिला, क्योंकि उसका खुद का घर था और फैमिली वाले उसको उसको पैसा देने से रहे।
तो जब ऐसे कार्य जिसको करने के बदले, जिसको करने से उसके बदले उस व्यक्ति को कोई धन की प्राप्ति नहीं हो, कोई पैसा नहीं मिले, तो वो सारे कार्य क्या कहलाते हैं? गैर आर्थिक क्रिया कहलाती है। क्या कहलाती है? गैर आर्थिक, जिसको हम नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी कहते हैं। वे कार्य जिनको करने से मनुष्य को उनके बदले किसी प्रकार के धन की प्राप्ति नहीं होती है, गैर आर्थिक क्रियाएं कहलाती है। क्लियर? इसका उदाहरण मैंने अभी आपको दे दिया, जैसे घर में माँ द्वारा क्या करना, खाना पकाना या घर का कोई कार्य करना, तो वो सारी क्रियाएं क्या होगी? गैर आर्थिक होगी। इस प्रकार हमने देखा गैर आर्थिक क्रिया क्या होती है। अब बात करेंगे हम हमारे मेन टॉपिक अर्थशास्त्र की, कि अर्थशास्त्र होता क्या है। हमने देखा कि क्रियाएं दो प्रकार की होती है मनुष्य की, एक आर्थिक और एक गैर आर्थिक। अब अर्थशास्त्र होता क्या है कि अर्थशास्त्र सामाजिक विज्ञान की एक शाखा है। अर्थशास्त्र किसकी शाखा है? सामाजिक विज्ञान की एक ब्रांच है, सामाजिक विज्ञान की एक शाखा है, जिसमें मनुष्य जितने भी आर्थिक क्रियाएं करता है, अर्थात मनुष्य जितने भी ऐसे कार्य करता है जिनको करने के बदले उसको क्या मिले, पैसा मिले, जिसमें मनुष्य जितने भी आर्थिक क्रियाएं करता है उन सभी आर्थिक क्रियाओं का क्या क्या क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है। अर्थशास्त्र सामाजिक विज्ञान की एक शाखा है जिसमें समस्त आर्थिक क्रियाओं को क्या किया जाता है, अध्ययन किया जाता है। और अन्य शब्दों में अगर देखा जाए तो मनुष्य द्वारा की गई समस्त आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन किसमें किया जाता है, अर्थशास्त्र। सीधा कहने का मतलब है कि जब काम करोगे और काम के बदले जब पैसा मिले तो वो सारी एक्टिविटी इकोनॉमिक एक्टिविटी, आर्थिक क्रिया, उन सभी आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन कौन करता है, अर्थशास्त्र। इसमें जो है फ्री वाली जो बातें इसमें नहीं होती है, अर्थशास्त्र में गैर आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन नहीं होता है, केवल और केवल आर्थिक क्रियाओं का ही अध्ययन किया जाता है। इस प्रकार हमने देखा कि अर्थशास्त्र होता क्या है, अर्थशास्त्र की हमने डेफिनेशन देखी और साथ साथ हमने देखा कि आर्थिक क्रियाएं गैर आर्थिक क्रियाएं क्या होती है। हाँ, तो आगे बात करेंगे हम जो हमारी आर्थिक क्रियाएं हैं तो उन आर्थिक क्रियाओं के क्या क्या प्रकार हो सकते हैं। तो आर्थिक क्रियाओं के प्रकार के बारे में हम अगले बात करते हैं। सबसे पहली बात कि आर्थिक क्रिया जो है उनको सामान्यतः चार भागों में बांटा जाता है। जो आर्थिक क्रियाएं होती है हमारी, उन आर्थिक क्रियाओं को सामान्यतः चार भागों में बांटा जाता है। चार भागों में अगर बात करें सबसे पहले पार्ट की, तो सबसे पहला पार्ट जो है आर्थिक क्रियाओं का वह उत्पादन कहलाता है। पहला पार्ट क्या कहलाता है? उत्पादन, जिसको हम इंग्लिश में प्रोडक्शन कहते हैं। अब उत्पादन होता क्या है, तो देखो कि आपको माना एक आपने एक प्लांट लगाया और प्लांट है आपका टमाटर सॉस बनाने का, किसका है? टोमेटो केचप बनाने का प्लांट है। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, आप पहले रॉ मटेरियल लाएंगे, कच्चा माल लाएंगे, और कच्चा माल क्या होगा? टमाटर। क्योंकि आपको जो सबसे मेन जो चीज़ है टमाटो केचप बनाना है, टमाटर सॉस बनाना है, तो उसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरत किसकी किसकी होगी? टमाटर की। तो आपने सबसे पहले टमाटर लाए और उसको मशीनरी के थ्रू उसमें कुछ चेंजेस करके उस मशीनरी पर डालकर उसने आपने क्या बनाया, उसका टोमेटो केचप बनाया। तो आपने जो रॉ मटेरियल का यूज़ करके, कच्चे माल का यूज़ करके एक नई चीज़ बनाई, नया प्रोडक्ट प्रोडक्ट बनाया, नया उत्पाद बनाया, और वो प्रोडक्ट क्या बनाया आपने? टोमेटो केचप, टमाटर सॉस। तो ये जो टमाटर के ऊपर आपने जो क्रिया की, ये सारा जो कार्य किया टमाटर से टोमेटो केचप बनाने का, क्लियर। और आपने क्या बनाया, टोमेटो केचप एज एक एक प्रोडक्ट के रूप में आपने टोमेटो केचप बनाया। तो टोमेटो केचप की बनाने की जो प्रोसेस है ये क्या कहलाती है? उत्पादन कहलाती है। किसी अर्थात किसी कच्चे माल से किसी नए पदार्थ नए वस्तु का या किसी नए पदार्थ का जो उत्पादन निर्माण किया जाता है उस प्रोसेस को हम उत्पादन कहते हैं, जिसको हम प्रोडक्शन भी कह सकते हैं। क्लियर? तो ये हमने देखी सबसे पहली क्रिया आर्थिक क्रिया। दूसरी आर्थिक क्रिया है उपभोग। अब देखिए, आपने कच्चा माल यूज़ करके, टमाटर यूज़ करके आपने टमाटो केचप बना दिया, उसकी बॉटलिंग कर दी, उसको पैकअप कर दिया, सब कुछ हो गया। उसके बाद आपने उसको मार्केट में भेज दिया। क्लियर? मार्केट में भेजा और मार्केट में किसी एक पर्सन को उस टोमेटो केचप की ज़रूरत थी। वो पर्सन गया मार्केट में और मार्केट में जाकर उस शॉप से, उस पर्सन ने उस दुकान से वो प्रोडक्ट खरीद लिया, खरीदा और घर ले जाकर उसका क्या कर लिया, यूज़ कर लिया, उसने आराम से खा लिया। क्लियर? तो यहाँ पर उसने एक एक्टिविटी की, उसने क्या किया, उस जो वो जो प्रोडक्ट आपने बनाया था, जो उत्पादन आपने किया, उत्पादन के थ्रू जो प्रोडक्ट बनाया आपने टोमेटो केचप, उस टोमेटो केचप का उस पर्सन ने क्या किया, अपने लिए यूज़ किया। क्या किया, उसका यूज़ किया। तो उस टोमेटो केचप को यूज़ करने की जो प्रोसेस होती है, जो आपने प्रोडक्ट बनाया, आपका जो उत्पाद था, उस उत्पाद का जो यूज़ करने की जो प्रोसेस है, उसका उपयोग लेने की जो प्रोसेस है, जो प्रक्रिया है, उसको हम क्या कहते हैं, उपभोग कहते हैं। सबसे पहले आपने प्रोडक्ट बनाया, उत्पाद बनाया, उसका क्या कर दिया हमने, उपयोग कर लिया, तो वो क्या कहलाएगा, उपभोग, जिसको हम इंग्लिश में कंजप्शन कहते हैं। क्लियर? तीसरी आर्थिक क्रिया आती है विनिमय। देखिए, आपने प्रोडक्ट बनाया, प्रोडक्ट को शॉपकीपर को दिया, शॉपकीपर ने क्या किया, दुकानदार ने उस प्रोडक्ट को अर्थात टोमेटो केचप को लोगों को बेचा। जब वह लोगों को वह प्रोडक्ट देगा, किसी कस्टमर को, किसी ग्राहक को वो प्रोडक्ट देगा, वह टोमेटो केचप देगा, तब उसके बदले में क्या लेगा उनसे, पैसा लेगा उसका, तब उसके बदले में उनके उसकी प्राइस लेगा, उसका पैसा लेगा। तो यहाँ पर उनके बीच में, कस्टमर के बीच में और दुकानदार के बीच में वस्तुओं का आदान प्रदान होता है, लेन देन होता है। वो दुकानदार तो उसको टोमेटो केचप दे रहा है और वो उसके बदले उस दुकानदार को क्या दे रहा है, खरीदने वाला ग्राहक क्या दे रहा है, उसको पैसा दे रहा है। तो यहाँ पर टोमेटो केचप का पैसों के बदले क्या हुआ, लेन देन हुआ। तो यह जो लेन देन की जो प्रक्रिया होती है, इस प्रक्रिया को हम विनिमय कहते हैं, जिसको हम एक्सचेंज भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं, विनिमय और एक्सचेंज। तो हमने यहाँ पर आर्थिक क्रिया तीन प्रकार की देख ली। सबसे पहला उत्पादन, दूसरा उपभोग, तीसरा विनिमय। चौथी आर्थिक क्रिया की बात करते हैं और नेक्स्ट आर्थिक क्रिया जो है वह है वितरण। सबसे पहला उत्पादन जिसको प्रोडक्शन कहते हैं, सेकंड कंजप्शन उपभोग, तीसरा विनिमय एक्सचेंज और चौथा है वितरण। अब देखिए, माना आपने जो प्रोडक्ट बनाया, आपने जो टोमेटो केचप बनाया, उसकी जो कीमत थी, उसकी जो प्राइस थी, उसकी जो लागत थी, लागत अर्थात उसको बनाने की जो रेट जो है उसको बनाने में वो कितने में पड़ा आपके, तो माना आपको सौ रुपये में पड़ा, यानी उस पर जो खर्चा हुआ आपका टोटल कितना है, सौ रुपये। और आपने उस प्रोडक्ट को जब मार्केट में सेल किया तो आपने क्या किया कि उसको एक सौ बीस रुपये में बेचा। कितने में बेचा, एक सौ बीस में, क्योंकि हम जो एक्चुअल जो उसकी लागत होती है, जो कॉस्ट होती है, उसमें बेचते नहीं, उससे ज़्यादा रेट में बेचेंगे। तो आपने माना उसको एक सौ बीस रुपये में बेच दिया। अब एक सौ बीस में जब बेचा, आपके पास एक सौ बीस रुपये आए, आप क्या करेंगे उन एक सौ बीस रुपये का, उन एक सौ बीस रुपये को आप जो जिस जिन लोगों ने उस प्रोडक्ट को बनाया है, जिन जिन लोगों ने मिलकर उस उत्पाद को बनाया है, उस टोमेटो केचप को बनाया है, तो उन सभी लोगों को वो एक सौ बीस रुपये क्या कर देंगे, बांट देंगे। यही करेंगे आप। आप क्या करेंगे, उन एक सौ बीस रुपये को बांट देंगे। आप उस एक सौ बीस में से कुछ पार्ट जो है, उस एक सौ बीस में से कुछ पार्ट जो है आप कच्चे माल के लिए अर्थात टमाटर के लिए देंगे, उस 120 में से कुछ रुपया जो है आप मजदूरों को देंगे, कुछ पैसा आप मशीनरी के लिए रखेंगे, कुछ पैसा आप क्या करेंगे, जो वहाँ पर काम करने वाले जो मैनेजमेंट है, जो मैनेजमेंट जो उनको देंगे, और जो शेष बचेगा, जैसे सौ रुपये उसकी प्रोडक्ट प्राइस थी, कॉस्ट थी, और बेचा कितने में, 120 में, तो आपको बीस रुपये का प्रॉफिट हुआ, और बीस रुपये वो किसके पास जाएगा, आपके खुद के पास जाएगा। तो हमने क्या किया कि जो हमने आर्थिक क्रिया की, उत्पादन किया, उपभोग किया, विनिमय किया, और इस विनिमय में जो पैसा आपके पास आया उस पैसे को आपने क्या किया, उत्पादन की जो इकाइयाँ थी उन इकाइयों में आपस में बांट दिया। तो यह प्रक्रिया कहलाती है वितरण। इस प्रकार हमने देखा कि आर्थिक क्रियाएं चार प्रकार की होती है, उत्पादन, उपभोग, विनिमय और वितरण। अब देखिए हमने वितरण जो किया उत्पादन की इकाइयों में किया, उत्पादन की इकाइयों में किया। बात करें उत्पादन की इकाइयाँ क्या क्या होती है, यानी ऐसी कौन कौन से जो पर्सन हैं, कौन कौन से फैक्टर्स हैं, कौन कौन सी इकाइयाँ हैं जो मिलकर किसी वस्तु का उत्पादन करती है। तो उत्पादन की इकाइयों में अगर देखा जाए तो सबसे पहले उत्पादन की इकाई इकाई, इकाई में नाम आता है भूमि का, जिसको हम इंग्लिश में लैंड कहते हैं। अब देखिए भूमि, भूमि किस प्रकार उत्पादन की इकाई की, जैसा आपने बताया आपने एक प्रोडक्ट बनाया था टोमेटो केचप, और टोमेटो केचप बनाने के लिए आपने क्या किया, फैक्ट्री लगाई, इंडस्ट्री लगाई, तो उसके लिए आपको किसकी ज़रूरत होगी, सबसे पहले ज़मीन की ज़रूरत होगी, भूमि की ज़रूरत होगी। इसके साथ साथ आपको जैसे कुछ प्राकृतिक संसाधन है, जैसे मिट्टी, जैसे सॉरी पानी है, तो इन चीज़ों की क्या होती है, ज़रूरत होती है। तो ये सबसे पहला उत्पादन की इकाई में आता है भूमि। पहले उत्पादन की इकाई क्या है, भूमि। दूसरी उत्पादन की इकाई का बात करें तो दूसरी उत्पादन की इकाई है श्रम। अब देखिए आपके पास ज़मीन तैयार है, ठीक, तो आप क्या करेंगे कि दूसरी यूनिट आप लाएंगे श्रम, अर्थात आप श्रमिक लेके आएंगे, जो मजदूर है उनको लेकर आएंगे, और वो मजदूर भी क्या करेंगे, वहाँ पर कार्य करेंगे। तो यह भी क्या होते हैं, उत्पादन की इकाई। बात करें उत्पादन की अगली इकाई की, और उत्पादन की अगली इकाई है पूंजी। अब आपके पास मजदूर तैयार हैं, आपके पास ज़मीन मिल गई, तो आपको वहाँ पर क्या लगानी पड़ेगी, पूंजी लगानी पड़ेगी, इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। <clears throat> क्लियर, आपको वहाँ पर क्या करना पड़ेगा, इन्वेस्टमेंट। तो इसके लिए आप क्या खरीदे खरीदेंगे, वहाँ मशीनरी खरीदेंगे, कुछ बॉटलिंग के लिए बॉटल, जैसे उनको बॉटल में भरना है, उनको पैकेजिंग करनी है, तो उसके लिए सारे जो प्रोडक्ट, जो जो भी चीज़ें आपको ज़रूरत की, जो आवश्यकता की चीज़ें हैं, वो सारी आप क्या करेंगे, परचेज करेंगे, सारी खरीदेंगे। तो तीसरी जो यूनिट है उत्पादन की इकाई, वो क्या है, पूंजी है। चौथी बात करें प्रबंधन की। अब देखें कि आपने जो प्लांट लगाया, आपने इंडस्ट्री लगाई टोमेटो केचप की, हमने टोमेटो केचप का एग्जाम्पल लिया क्योंकि आप टोमेटो केचप का क्या कर रहे हैं, प्रोडक्शन कर रहे हैं। अब आपने टोमेटो केचप की इंडस्ट्री लगाई, तो उसकी इंडस्ट्री को मैनेज करने के लिए, उस इंडस्ट्री को संभालने के लिए, ऐसा तो नहीं है कि आप अकेले संभाल देंगे, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। तो संभालने के लिए कुछ पर्सन अपॉइंट किए जाते हैं, कुछ पर्सन नियुक्त किए जाते हैं, कुछ व्यक्ति नियुक्त किए जाते हैं। तो वो पर्सन क्या होते हैं, उस सारी फैक्ट्री को संभालते हैं, मैनेज करते हैं, मशीनों को संभालते हैं, सारा हिसाब किताब रखते हैं। तो वो जो है वो किस में आते हैं, प्रबंधन में। ये है उत्पादन की चौथी इकाई। सबसे पहले भूमि, जिसको हम लैंड कहते हैं, दूसरी श्रम जिसको <clears throat> लेबर कहते हैं, तीसरी पूंजी जिसको हम कैपिटल कहते हैं, चौथी है मैनेजमेंट जिसको हम प्रबंधन कहते हैं, और पांचवी उत्पादन की अंतिम इकाई है मालिक, जिस जिस इसको हम उद्यमी भी कहते हैं, उद्यमी और मालिक। तो जिस पर्सन ने फैक्ट्री लगाई है, जिस पर्सन ने प्लांट लगाया है, वो क्या होगा, इसका उत्पादन की इकाई में शामिल होगा। क्लियर। तो हम देखते हैं कि जो भी कोई भी चाहे चाहे कोई कोई भी वस्तु हो, जब इसका उत्पादन करते हैं, जब हम उसमें आर्थिक क्रिया करते हैं, तो उत्पादन की चार इकाई, आर्थिक क्रिया तो चार प्रकार की होती है।
उत्पादन, उपभोग, विनिमय और वितरण। वितरण किसमें किया जाता है कि जो पैसा आया उसको हम उत्पादन की इकाइयों में वितरित कर देते हैं। अब उत्पादन की इकाइयों को हम पैसा देते हैं जैसे, है ना, तो ये उत्पादन की इकाइयों किस रूप में देते हैं, हम उनको उनकी आय देते हैं। किस रूप में देते हैं? आय। हमने देखा एक सौ बीस रुपये को आप उत्पादन की इकाइयों में बांट रहे थे। अब ये जो आय होती है, जैसे भूमि को क्या आय होगी, तो भूमि के बदले हम क्या देंगे? किराया देंगे। श्रम के बदले हम श्रमिक को क्या देते हैं? मजदूरी देते हैं। पूंजी के बदले पूंजी को हम क्या देते हैं? ब्याज देते हैं। इसी प्रकार प्रबंधन को जो है आप तनख्वाह देते हैं, सैलरी देते हैं, और शेष जो बचा, क्योंकि प्रोडक्ट हमने सौ में बनाया था और हमने बेचा कितने में? एक सौ बीस में, तो हमें क्या हुआ? लाभ हुआ। तो जो मालिक होगा, जो उद्यमी होगा, उसे या तो लाभ होगा या क्या होगी? हानि होगी। तो इस प्रकार उत्पादन की इकाइयों में वितरण किया जाता है और ये उत्पादन की इकाइयों की आय होती है। क्लियर? तो हमने देखा कि आर्थिक क्रियाएं सामान्यतः चार प्रकार की होती है। क्लियर? अब बात करते हैं हम हमारा जो मेन टॉपिक है, जिसके जिस जिसके लिए हमने टॉपिक स्टार्ट किया था, चैप्टर स्टार्ट किया था, वो है हमारा राष्ट्रीय आय। सबसे पहले बात करेंगे कि राष्ट्रीय आय होती क्या है, राष्ट्रीय आय कहते हैं किसको है, National income होती क्या है। क्लियर? तो देखिए कि राष्ट्रीय आय एक देश में उत्पादन की सभी इकाइयों की आय का कुल योग होती है। देखो सामने लिखा हुआ है आपके पास कि राष्ट्रीय आय क्या है कि एक कंट्री में, किसी एक देश में उत्पादन की जितनी भी इकाइयां हैं, जैसा कि हमने अभी एग्जाम्पल लिया था कि हमने उत्पादन की सिर्फ एक ही इकाई लगाई और वो क्या थी? टोमेटो केचप की। अब एक देश के स्तर पर बात करें तो ऐसे बहुत सारी प्लांट्स हो सकते हैं, ऐसे बहुत सारी फैक्ट्रियाँ हो सकती हैं। तो उन उत्पादन की जितनी भी वहाँ जो उत्पादन की जो है, ये हमने देखे प्लांट देखे, इंडस्ट्री देखी, ऐसी बहुत सारी हो सकती है। तो प्रत्येक इंडस्ट्री में ऐसे उत्पादन की इकाइयाँ होगी पाँच, जिसमें भूमि, श्रम, पूंजी, है ना, प्रबंधन और मालिक या उद्यमी होगा। ये पांच उत्पादन की इकाइयाँ होती है। अब इन पांचों उत्पादन की इकाइयों को आय दी जाती है, पैसा दिया जाता है, जो कि आपको मैंने बताया, भूमि को जो किराया दिया जाता है, श्रम को मजदूरी दी, श्रमिक को मजदूरी दी जाती है, पूंजी को ब्याज दिया जाता है और प्रबंधन को तनख्वाह दी जाती है, सैलरी दी जाती है, और मालिक को क्या होता है? प्रॉफिट या लॉस होता है। तो ये जो उत्पादन की इकाइयाँ है, अगर देश के स्तर की बात करें, किसी एक देश की एक कंट्री की बात करें, और उस देश में जितनी भी ऐसी प्लांट है, जितनी भी ऐसी उत्पादन की इकाइयाँ हैं जो किसी चीज़ का उत्पादन करती है, उन सभी उत्पादन की इकाइयों के जो आय है, उनकी जो आय है, उन आय का अगर हम योग कर दें, देश में जितनी भी प्लांट्स है उन प्लांट्स में काम करने वाली जो उत्पादन की इकाइयाँ है, उनकी सभी सभी की आय का अगर योग कर दे, सभी की आय का टोटल कर दे, सभी की आय का सम कर दे, तो हमें एक बहुत बड़ी सी आय प्राप्त होगी। क्लियर? और जो बड़ी सी आय प्राप्त होगी उस आय को हम क्या कहते हैं? राष्ट्रीय आय कहते हैं। क्या कहते हैं उस आय को? राष्ट्रीय आय और National income कहा जा सकता है। क्लियर है? अब देखिए National income की एक डेफिनेशन और है आपके सामने कि राष्ट्रीय आय एक देश में, हम एक देश की ही बात कर रहे हैं, राष्ट्रीय आय एक देश में एक वित्तीय वर्ष में, अर्थात किसी एक साल में, वित्तीय वर्ष क्या होता है वो मैं आगे समझाऊंगा आपको कि राष्ट्रीय, एक बार यही समझे कि एक साल के अंदर, एक वर्ष के अंदर, कि राष्ट्रीय आय एक देश में एक वर्ष में उत्पादित समस्त अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के बाजार मूल्य के बराबर होती है। सबसे पहले देखो इस डेफिनेशन को एक बार यहीं रखें, इससे पहले हमने डेफिनेशन देखी, परिभाषा देखी, और हमने देखा कि जो उत्पादन की इकाइयाँ हैं उनकी आय का हमने क्या कर दिया, योग कर।
और उनकी आय कहाँ से आई कि उस वस्तु को जब बेचा, उस वस्तु को जब बेचा हमने, जैसे बोटलिंग करके सॉस को बेचा और एक सौ बीस रुपये आए, उस एक सौ बीस रुपये को ही हमने उत्पादन की इकाइयों में बांटा था, है ना, वही उसी को बांटा। और उनकी ऐसी करके हम, मैंने कहा कि ऐसी सारी उत्पादन की इकाइयों के अगर आय का योग कर दे तो क्या होगी, राष्ट्रीय आय। क्लियर। लेकिन अगर इस पैसों को हम बांटे नहीं उत्पादन की इकाइयों में, और हम क्या करें, उस प्रोडक्ट की जो प्राइस आ रही है, ऐसे देश में जितने भी प्रोडक्ट बन रहे हैं, जितने भी उत्पाद बन रहे हैं, सबकी प्राइस निकाल कर उनका क्या कर देवे, टोटल कर देवे। लेकिन ध्यान रखिए ये जो प्रोडक्शन हो रहा है वो एक साल में जितना भी हो रहा है, अर्थात एक साल में जितने भी प्रोडक्ट बन रहे हैं सबकी प्राइस का अगर टोटल कर देवे तो जो हमें एक बड़ी सी प्राइस मिलेगी, बड़ी सी कीमत मिलेगी, बड़ी सी आय मिलेगी, वह क्या कहलाएगी, राष्ट्रीय आय। तो राष्ट्रीय आय की परिभाषा हो गई कि राष्ट्रीय आय एक देश में एक वित्तीय वर्ष में उत्पादित समस्त अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के बाजार मूल्य के बराबर होती है। क्लियर है। यहाँ पर हमने राष्ट्रीय आय की डेफिनेशन देखी। अब हमने यहाँ पर कुछ दो नए वर्ड्स हमारे पास आए। एक वर्ड तो है एक वित्तीय वर्ष, कि सबसे पहली बात कि वित्तीय वर्ष होता क्या है, और दूसरा वर्ड हमारे पास आया कि अंतिम वस्तुएं और सेवाएं। तो हम बात करें वित्तीय वर्ष क्या होता है और अंतिम वस्तुएं और सेवाएं क्या होती है। तो सबसे पहले देखते हैं अंतिम वस्तुएं और सेवाओं के बारे में। अंतिम वस्तु क्या है, सेवाएं। तो ऐसी वस्तु जो अंतिम उपयोग के लिए खरीदी गई हो, पहली बात कि ऐसी वस्तु जिनका हम क्या करें, हमने खरीदा और हम इसका और उपयोग नहीं करें, सिर्फ हमारा तक उसका जो उपयोग है वो एंड पॉइंट हुआ, अंतिम उपयोग हो। क्लियर। और दूसरी बात कि ऐसी वस्तु जिनका उत्पादन की क्रिया में आगे उपयोग नहीं लिया सकता। हमने देखा अंतिम वस्तु और सेवा क्या होती है कि ऐसी वस्तु जिनका अंतिम उपयोग के, जो अंतिम उपयोग के लिए खरीदी गई हो, that means उसका जो यूज़ है वो हमारे तक लास्ट हो, पहली चीज़। दूसरी चीज़ हमने देखी कि उनका उत्पादन की क्रिया में आगे उपयोग नहीं लिया जा सकता हो। अब इस चीज़ को हम समझेंगे कि एग्जाम्पल से। आपके सामने टोमेटो दिए हुए, सोचे कि आपको टोमेटो की ज़रूरत है, आप मार्केट गए, आपने टोमेटो लिए, मार्केट से टमाटर खरीदे और घर लेकर आए और आपने उनका क्या कर लिया, सीधा यूज़ कर लिया। क्लियर। तो जो टोमेटो आपने यूज़ किए वो आपके लिए अंतिम है अथवा नहीं? क्या आपने उस टोमेटो से कोई और प्रोडक्ट बनाया? नहीं बनाया। तो जो टोमेटो आप लेकर आए और आपने सीधा यूज़ कर लिया, वो टमाटर आपके लिए क्या हो गए, आपके लिए वो टमाटर अंतिम वस्तु हुई। क्लियर। लेकिन यदि आप उन्हीं टमाटर को एक प्लांट में ले जाते, उन्हीं टमाटर को आप खरीदे और आप एक प्लांट में ले जाए और उन टमाटर से आप क्या बना देवे, सॉस बना देवे। पहले तो हमने फर्स्ट कंडीशन में देखा आप टमाटर टमाटर का आपने डायरेक्ट यूज़ कर लिया और आपके आप तक खत्म हो गई बात। लेकिन आपने उन टमाटर को अब लेके गए और सेकंड सेकंड कंडीशन में टमाटर खरीदे, लेके गए और एक प्लांट में लेके गए, इंडस्ट्री में लेके गए और वहाँ ले जाकर आपने टमाटर से क्या बना दिया, टोमेटो केचप बना दिया, टमाटर सॉस बना दिया। क्लियर। तो आप सोचिए कि आपने उन टमाटर का क्या डायरेक्ट यूज़ किया था, क्या क्या वो टमाटर आपके लिए अंतिम उपयोग है क्या सेकंड कंडीशन में जब आप उनको प्लांट में ले जा रहे हैं?
तब ऐसी कंडीशन में टमाटर जो है अंतिम वस्तु नहीं है। क्यों? क्योंकि उस टमाटर का हम क्या कर रहे हैं, एक कच्चे माल के रूप में उपयोग करके एक नया पदार्थ बना रहे हैं। और नया पदार्थ हम क्या बना रहे हैं यहाँ पर, टोमेटो केचप, टमाटर सॉस बना रहे हैं। तो यहाँ पर जो अंतिम वस्तु होगी, अंतिम वस्तु का उत्पाद जो होगा वह क्या होगा, यहाँ पर हमारा अंतिम वस्तु क्या होगी, टोमेटो केचप होगा। क्या होगा, टोमेटो केचप। क्लियर? तो इनके उपयोग के आधार पर हम बता सकते हैं कि यह अंतिम वस्तु है अथवा नहीं। अब हमने देखा कि जिस प्रकार हमने टमाटर का डायरेक्ट उपयोग कर लिया तो वो हमारे लिए अंतिम वस्तु हुई, लेकिन उन्हीं टमाटर को कोई और व्यक्ति ले जाकर किसी प्लांट में ले जाकर, इंडस्ट्री में ले, ले जाकर उनका टोमेटो केचप बनाकर बेचता है, तब उस उस पर्सन के लिए वो टोमेटो अंतिम वस्तु नहीं है, उस पर्सन के लिए वो टोमेटो कच्चा माल होगा और उसके लिए अंतिम वस्तु जो होगी वो क्या होगा, टोमेटो केचप होगा। क्लियर? अब हमने देखा था कि राष्ट्रीय आय में जो है अंतिम वस्तु और सेवाओं के मूल्य को ही शामिल किया जाता है। क्लियर? अभी अंतिम वस्तु और सेवाओं के मूल्य को ही क्यों शामिल किया जाता है, उसका रीज़न ये है कि देखें कि आपने सबसे पहले माना अंतिम वस्तु को शामिल नहीं करें हैं, जैसे टोमेटो केचप की ही बात कर रहे हैं, हमारे लिए यहाँ पर अंतिम वस्तु क्या है, टोमेटो केचप है। क्लियर? अब अगर हम इस टोमेटो केचप में, मैंने कहा कि राष्ट्रीय आय में सिर्फ अंतिम वस्तु के अंतिम वस्तु है उनके मूल्य को ही शामिल किया जाता है। अब यहाँ देखें कि आपके पास टमाटर है, अगर आप इस टमाटर के मूल्य को अगर उसमें शामिल कर दे पहले राष्ट्रीय आय में, माना टमाटर के मूल्य को आपने राष्ट्रीय आय में जोड़ दिया, फिर आपने उस टमाटर से क्या बना दिया, टोमेटो केचप बना दिया, और फिर इस टोमेटो केचप की रेट भी आपने किसमें जोड़ दी, राष्ट्रीय आय में। तो एक बार सोचिए क्या उस टमाटर की वैल्यू दो बार काउंट हुई या नहीं हुई, डबल काउंटिंग हुई या नहीं हुई? क्योंकि पहले आपने जब टमाटर की वैल्यू ऐड की, टमाटर की जो प्राइस थी वो ऐड कर दी एक बार तो राष्ट्रीय आय में, और दूसरी आय दूसरी से कंडीशन में आपने क्या किया, जब टमाटो केचप बना दिया तो उस केचप में भी तो उसकी उसकी वैल्यू ऐड है, उस टमाटर सॉस की जो सॉस में उस टमाटर की कीमत भी तो ऐड है। तो इसीलिए कहा जाता है कि राष्ट्रीय आय जो होती है उसमें हमेशा जो अंतिम वस्तु होती है उसके मूल्य को ही शामिल किया जाता है, कच्चे वस्तु, कच्चा जो माल होता है उसके मूल्य को शामिल नहीं किया जा सकता। क्लियर? तो यह आपको यहाँ बता दिया अंतिम वस्तु क्या होती है। अब बात करेंगे हम वित्तीय वर्ष की कि एक वित्तीय वर्ष क्या होता है। तो भारत में क्या है कि 1 अप्रैल से 31 मार्च के बीच की अवधि, कितनी, 1 अप्रैल से 31 मार्च तक के बीच का जो टाइम होता है वह वित्तीय वर्ष कहलाता है। क्या कहलाता है, वित्तीय वर्ष। तो इस प्रकार हमने हमारी डेफिनेशन जो है यहाँ कंप्लीट होती है। हमने देखा कि राष्ट्रीय आय क्या है कि एक देश में, एक देश में एक वित्तीय वर्ष में अर्थात 1 अप्रैल से 31 मार्च के बीच उत्पादित समस्त अंतिम वस्तुओं और सेवाओं के कुल योग को, यानी उनके जो अंतिम वस्तु है और जो सेवाएं हैं उनका जो कुल योग है, उनकी जो कुल कीमत है, उनका जो कुल योग होगा उसको हम क्या कहते हैं, राष्ट्रीय आय कह सकते हैं। क्लियर है? तो इस प्रकार हमने यहाँ पर अंतिम वस्तुएं देखी और अंतिम वस्तुओं के साथ साथ हमने एक वित्तीय वर्ष की अवधि देखी कि भारत में वित्तीय वर्ष की अवधि क्या होती है। क्लियर? अब आगे हम बात करेंगे वित्तीय वर्ष की अवधि के बाद हमने देखा राष्ट्रीय आय की डेफिनेशन समझ ली। अब आगे बात करेंगे राष्ट्रीय आय के महत्व। तो सबसे पहले महत्व में बात करेंगे सबसे पहला कि यह किसी राष्ट्र की आर्थिक स्थिति एवं आर्थिक प्रगति का ज्ञान करवाती है कि कोई देश कितना विकसित है, उसकी स्थिति कैसी है, इस बात का ज्ञान किससे होता है, हमारे उस, हमें उस देश की राष्ट्रीय आय से।
जैसे एग्जांपल लूँ कि माना हमें हम भारत की राष्ट्रीय आय काउंट करें और भारत की राष्ट्रीय आय माना आई सौ करोड़ रुपए, कितने आई? सौ करोड़ रुपए। और उसी तरह हम अमेरिका की राष्ट्रीय आय निकालें और अमेरिका की राष्ट्रीय आय एक आय एक आई एक सौ पच्चीस करोड़ रुपए। अमेरिका कितने आई? एक सौ पच्चीस करोड़ रुपए। और उसी तरह हमने देखा कि चाइना की राष्ट्रीय आय आई 120 करोड़ रुपए और पाकिस्तान की आई अस्सी करोड़ रुपए। तो इस प्रकार हम देख सकते हैं कि कौन सी देश है, कौन सी कंट्री है जिसकी राष्ट्रीय आय ज़्यादा है। और हम क्या कर सकते हैं, इस प्रकार हम प्रत्येक देश की जो आर्थिक स्थिति है, इकोनॉमिक जो कंडीशन है, उसका पता लगा सकते हैं। और दूसरा इसी के साथ साथ हम ये देख सकते हैं कि वहाँ पर डेवलपमेंट कितना हुआ है, वहाँ पर आर्थिक प्रगति कितनी हुई है, इस बात का हम पता कर सकते हैं। एंड डेवलपमेंट का जो लेवल है, जो विकास का जो स्तर है, उसको देख सकते हैं। क्लियर? अब राष्ट्रीय आय का दूसरा महत्व देखें कि राष्ट्रीय आय के आधार पर हम विभिन्न राष्ट्रों की अर्थव्यवस्थाओं की तुलना कर सकते हैं। जैसा कि अभी मैंने आपको बताया, मैंने प्रत्येक देश की राष्ट्रीय आय आपको बताई एग्जाम्पल के थ्रू, तो हम उसके आधार पर इन जो अलग-अलग देश हैं उन देशों की तुलना भी तो कर सकते हैं। तो यह राष्ट्रीय आय हमें क्या करता है, प्रत्येक देश के लिए तुलना हेतु आधार प्रदान करता है। अगला महत्व देखिए, इससे अर्थव्यवस्था में विभिन्न क्षेत्रों के योगदान एवं उनके सापेक्षिक महत्व की जानकारी मिलती है। कि जैसा कि हमने जब राष्ट्रीय आय काउंट की तब हमने देखा कि अर्थव्यवस्था में जितनी भी अंतिम वस्तुएं और सेवाएं हैं उनके मूल्य को शामिल कर रहे थे। तो इससे हमें पता चलता है कि अर्थव्यवस्था में जितने भी क्षेत्र हैं, अलग-अलग क्षेत्र होते हैं, जैसे कृषि क्षेत्र है, औद्योगिक क्षेत्र है, परिवहन क्षेत्र, ऐसे अलग-अलग क्षेत्र होते हैं। तो प्रत्येक क्षेत्र से उस राष्ट्रीय आय में कितना योगदान है, प्रत्येक क्षेत्र से राष्ट्रीय आय में कितना भाग आ रहा है, उसका हम हमें ज्ञात हो ज्ञान हो सकता है, उसके बारे में हमें जानकारी राष्ट्रीय आय के द्वारा प्राप्त हो सकती है। क्योंकि राष्ट्रीय आय में आपको पता है कि हम जितने भी प्रोडक्शन होता है, जितना भी उत्पाद उत्पादन होता है, उन सब का योग होता है। क्लियर? तो इस प्रकार हमें पता चलता है कि कृषि का कितना योगदान है, है ना। इसी प्रकार हम देख सकते हैं औद्योगिक क्षेत्र का कितना योगदान है। तो अलग-अलग क्षेत्रों का जो योगदान है वह राष्ट्रीय आय के आधार पर ज्ञात किया जा सकता है। आगे बात करेंगे लास्ट और अंतिम महत्व की। इसका अंतिम जो महत्व है वह है राष्ट्रीय आय के अनुमानों के आधार पर अर्थव्यवस्था के लिए भावी नीतियों का निर्माण किया जा सकता है। देखिए आप कि मैंने कहा कि हम क्या कर सकते हैं कि जैसे माना एग्जाम्पल दिया था मैंने कि इस साल अगर माना भारत की राष्ट्रीय आय जो है सौ करोड़ रुपए है, क्लियर। और पिछले साल जब हमने राष्ट्रीय आय देखी थी तो उस समय भारत की राष्ट्रीय आय जो है 110 करोड़ थी। पिछले साल कितनी थी? 110 करोड़ रुपए। और इस साल भारत की राष्ट्रीय आय आय आई 100 करोड़ रुपए। तो आप एक बात को आपको पता चल गया होगा कि पिछले साल की तुलना में इस साल भारत की राष्ट्रीय आय क्या हो गई, कम हो गई। पिछले साल की तुलना में इस साल क्या हुई, भारत की राष्ट्रीय आय कम हुई। तो हमारा टारगेट क्या होगा कि हमारा टारगेट हमेशा यही होगा कि भारत की राष्ट्रीय आय को क्या किया जाए, बढ़ाया जाए। राष्ट्रीय आय क्या है कि देश की प्रगति को बताती है, देश की डेवलपमेंट को बताती है, देश की आर्थिक प्रगति का प्रगति को दर्शाती है। इसलिए हमारा अगला टारगेट यही होगा कि हमारी जो राष्ट्रीय आय कम हुई है उसमें क्या करना, पुनः सुधार करना। तो सुधार करने के लिए देश सरकार क्या करती है कि अनेक प्रकार की योजनाएं बनाती है, अनेक प्रकार की योजनाएं बनाती है और उन योजनाओं को लागू लागू करती है। तो इस प्रकार राष्ट्रीय आय के जो अनुमान आते हैं उनके आधार पर हम क्या कर सकते हैं, अपने देश के लिए, अपनी देश की अर्थव्यवस्था के लिए अलग अलग प्लानिंग कर सकते हैं, अलग अनेक प्रकार की नीतियाँ बना सकते हैं। तो आज की क्लास में हमने सीखा कि अर्थशास्त्र क्या होता है, आर्थिक क्रियाएं क्या होती है और राष्ट्रीय आय क्या है, और इसके साथ साथ हमने राष्ट्रीय आय के महत्व को भी जाना। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।